आज की क्लास में हम लोग बेसिकली पाँच कोशिश करेंगे, हम पाँच, क्योंकि पैटर्न्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, नहीं भी हो सकते तो हम कम से कम तीन पैटर्न आपको बताएंगे। अगर बचते हैं तो फिर वो इन फ्यूचर कोई सेशन लेंगे तो उसमें हम क्लियर करेंगे। तो अभी के लिए ये मान करके चलिए कि कुल मिलाकर के हम तीन फॉर्मेशन आपको बताएंगे। कैंडल्स हैं, वॉल्यूम और प्राइस, इन दोनों को मर्ज करके इन सारी फॉर्मेशन का हम लोग यूज़ करेंगे। तो कुल मिलाकर के आप ये तीन पैटर्न समझोगे, और ये पैटर्न्स ऐसे हैं, प्राइस आपका डाउन जा सकता है या अप मूव कर सकता है, ये हम लोग प्रिडिक्ट कर सकते हैं पहले से। प्रिडिक्शन होता है एक तरह का, फिक्स नहीं होता है कि ऐसा ही होगा, लेकिन जो अपनी रीडिंग है, जिस तरह के एनालिसिस है, उसको इंक्लूड करते हुए इंफॉर्मेशन को यूज़ कर जाओगे आप, तो ये एक तरह से बहुत हेल्पफुल करेगा। हम बस जो फॉर्मेशन का आप जस्ट यूज़ करना, वो एक तरह से क्लियर कट डायरेक्शन होता है, डाउन तो डाउन, अप तो अप। पॉइंट ऑफ एक्शन जो हम बेसिकली आपको बताते हैं, अभी व्हाइट चार्ट पर चलते हैं सीधे व्हाइट बोर्ड पर, कोई हैंड राइज नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं, अभी किसी तरह का कोई क्वेश्चन नहीं। जो पॉइंट ऑफ एक्शन हम आपको बताते हैं ना, सारी फॉर्मेशन का यूज हम सिर्फ अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर ही करते हैं। ये सबसे पहला और सबसे ज़रूरी नियम है। फर्स्ट फॉर्मेशन बेसिकली जो अभी हम लोग देखेंगे, ये एक तरह का फेक ब्रेकआउट होता है। देखिए, इस फेक ब्रेकआउट का यूज बेसिकली होता क्या है, क्योंकि बहुत अच्छी तरह से और बहुत सोच समझ करके इंफॉर्मेशन का यूज किया जाता है। First formation fake breakout. Fake breakout ये होता क्या है? अब अगर हम लोग सिर्फ फे, फेक ब्रेकआउट में आएंगे तो आपको एक नहीं, कम से कम एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात तो बिल्कुल मेजर फॉर्मेशंस हैं। मतलब ये सात वो फॉर्मेशन है जहां पर हम लोग फेक ब्रेकआउट को समझेंगे विद वॉल्यूम, इनको देख सकते हैं। तो उन सात में से ये एक है, फेक ब्रेकआउट के अकॉर्डिंग ये एक फॉर्मेशन है। होता क्या है, अभी जैसे आपने देखा होगा मदर कैंडल फॉर्म होती है, जैसे ये आपकी एक कोई मदर कैंडल है, ये मदर कैंडल बन गई। अब इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट जरूरी तो नहीं है कि थर्ड कैंडल में ही हो जाए, अप में या फिर डाउन में। मे भी चांस है कि प्राइस आपका इनर रेंजेस फॉर्म करे या इनर स्ट्रक्चर्स फॉर्म करे, इंटरनल स्ट्रक्चर्स। ये फॉर्म कर देने के बाद में चांसेस हैं कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकलने की कोशिश करे, ऊपर की तरफ, और ये वापस रेंज के अंदर आए और इस तरह से क्लोजिंग कर दे। तो ये क्या हो जाएगा, जहां तक प्राइस ने मूव किया वहां पर पिन बार बन जाएगी। ये पिन बार बनी। <clears throat> सबसे पहली कंडीशन। इसके बाद में क्या हो सकता है कि प्राइस आपका पिन बार ना बने, सीधे अप साइड में जाकर के क्लोजिंग ही कर दे, ऊपर की तरफ क्लोज कर दे, और इस क्लोजिंग के बाद में प्राइस आपका डायरेक्ट नीचे की तरफ मूव होना स्टार्ट कर दे। होता क्या है इस केस में, ये जो फेक ब्रेकआउट होता है, देखिए इसको बहुत अंडर एस्टिमेट किया जाता है, क्योंकि जो फॉर्मेशन जितनी आसान होती है उनको हम अगर स्टडी कर रहे होते हैं तो देखने से लगता है ये क्या है, इतनी आसान सी चीज़, तो एक बार में समझ में आ गई। <clears throat> कुछ प्रॉब्लम हुई इसको समझने में? बहुत आसान सी चीज़ है। जो एक, एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, फॉर्मेशन इजी होती है, बट <clears throat> how to use, यही तो सबसे बड़ा एक चैलेंजिंग काम होता है। कैसे इसका यूज करते हैं, how to use this type of formations. सारी फॉर्मेशन सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा भी जितनी फॉर्मेशंस हैं, इनका यूज कैसे करेंगे और कहाँ पर यूज करेंगे, how to use and where to use. इन दोनों क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के आंसर भी हम आपको देंगे, हाउ और वेयर। देखिए how to use में सबसे प-, या, अ, ब-, ब-, how to use को सबसे पहले समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर बेसिकली या how to use where to use को हम अलग नहीं कर सकते, दोनों आपस में ना मर्ज हैं, आपस में मिली हुई है। सबसे पहला तो हमारे पास जो ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन होता है ना, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन, ये क्लियर होना चाहिए कि एक्चुअली हमें करना क्या है। क्या हम बाइंग करेंगे फिर सेलिंग करेंगे, ये क्लियर हो। करना है तो करना क्या, क्योंकि अब मान लीजिए हमें करना है बाई और हम देख रहे हैं दोनों साइड की ट्रेड, ऊपर निकलेगा ऊपर तो नीचे निकलेगा तो नीचे, हम ट्रेड कर देंगे। तो इस कंडीशन में फिर मार पड़ती है बहुत तेज। डायरेक्शन क्लियर होना चाहिए। एक बार डायरेक्शन क्लियर हो गया, <clears throat> अब वहां से हम लोग देखते हैं वेयर टू यूज, इसका यूज एक्चुअली करना कहाँ पर है। अगर हमें एक बार ये समझ में आ गया तो हो रहेगा खांसी और सीजनल फीवर की वजह से। वेयर टू यूज, अब ये तो क्लियर है कि बाइंग करनी है सेलिंग करनी है। सबसे पहले ये आगे चल करके जो क्लासेस होंगी उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि करना क्या है एक्चुअली। अभी हमें क्या है ना, इन फॉर्मेशंस को जस्ट हम समझा रहे हैं, तो इन्हें क्लियर करने के लिए ये जो छोटे छोटे टॉपिक है ना, इनकी मदद तो लेनी ही पड़ेगी, तभी ये समझ में भी आएगा। लेकिन इस कंफ्यूज मत हो जाना कि बाई उससे हम बोल तो रहे लेकिन हमें करना तो आता नहीं, तो यहाँ पर कंफ्यूज हो गए। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन आता तो नहीं है <clears throat> लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर इस शब्द का यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर आप उसको, अ, कंफ्यूज हो जाओ। वेयर टू यूज़, कहाँ पर यूज़ करना है ये भी हमें नहीं पता, तो हम कंफ्यूज हो गए। हाउ टू यूज़ ये भी नहीं पता, तो यहाँ पर भी कंफ्यूज हो गए। देखो इन सारी चीज़ों से कंफ्यूज मत होना, ये जानबूझ करके मैं सब, अ, सारे पॉइंट्स लेके आगे चल करके सब एक एक करके क्लियर होंगे। लेकिन जो फॉर्मेशन हम जो भी फॉर, जो भी फॉर्मेशन हम बता रहे हैं ना, इनके लिए ये ज़रूरी है। अब जैसे ये फेक ब्रेकआउट है अपना, इस <clears throat> फेक ब्रेकआउट को जस्ट आप ये मान करके चलो कि हमें ये दिख रहा है कि कहीं पर भी अगर इस तरह की कोई फॉर्मेशन बन रही है कि एक बड़ी सी फॉर्मेशन बन रही है, इसके अंदर ये छोटी-छोटी कई सारी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है, बट ये फॉर्मेशन हम उस स्टॉक में उस जगह पर देख रहे हैं जहां पर हमें करनी होती है शॉर्ट सेलिंग, और वहां हमें दिख रही है ये वाली फॉर्मेशन कि प्राइस ने एक जो जोन बनाया है अपना, यहां से लेकर के इस, इस एक पॉइंट तक, इसने क्या डायरेक्शन दिखाया हम लोगों कि ये बाई हो रहा है, क्योंकि प्राइस यहाँ पर अपने हाइस को लगातार ब्रेक कर रहा है और यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म हुई है। यहाँ पर वॉल्यूम्स को हम लोग कैसे देखते हैं कि जितनी भी फॉर्मेशंस बनी है, फर्स्ट वाली की तो नॉर्मल वॉल्यूम रहती है, और जो बाद की कैंडल्स हैं इनमें से किसी की भी कैंडल की वॉल्यूम ज्यादा होनी चाहिए, बस अपनी लास्ट वाली कैंडल से ज्यादा हुई तो ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं। अब यहाँ पर हमने क्या देखा ना, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी देख लिए, प्राइस का भी ब्रेकआउट देख लिया, बट प्राइस जो निकल रही है आपका अप साइड की तरफ निकल रहा है, है ना। अब ऊपर की तरफ निकल रहा है तो फिर ये निकल जाए, क्योंकि सिम्टम ये होता है कि हमें करना एक्चुअली होता है सेलिंग, और प्राइस में डायरेक्शन दिखा रहा है अप साइड के, ये हो रहा है बाई, तो क्या करें, कंफ्यूज हो गए, ये तो ऊपर जा रहा है, जब ये ऊपर जा रहा है तो ये चला जाए, हमें कुछ नहीं करना। तभी तो समझ में आता है कि ब्रेकआउट फेल हो रहा है। अदरवाइज आप यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, आप कर दो बाई, बाई कर दो, और बाद में प्राइस फिर आपका नीचे की तरफ गिर जाएगा। तो होता क्या है कि फिर जब स्टॉक चल जाता है ना, तब समझ में आता है ओके ये फेक ब्रेकआउट था जो हमने पढ़ा हुआ था। पढ़ा तो था आपने fake breakout, but how to use, use actually इसका मेथड क्या है, इसका एक्चुअल मेथड क्या होता है रीड करने का, वो ये होता है हमारा डायरेक्शन क्लियर, हमारा point of action clear, where to use, how to use, trend identification, buy और सेल, ये सारी चीजें क्लियर। अब इन फेक ब्रेकआउट्स का हम यूज करते हैं अपने फेवर में, क्योंकि यहाँ पर जो भी बाई करने को होगा ना, वो बाई करके बैठा हुआ है, और अब अगर उसने बाई किया हुआ है और प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो फिर ये चला जाए, इस कंडीशन में फिर हम लोगों का ट्रेड एग्जीक्यूट एक्चुअली होता नहीं, क्योंकि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन जो हमने कर रखा है वो डाउन साइड का है। तब ऊपर जाने के बाद में वापस से प्राइस अगर ऊपर जाना तो फिर ये चला जाए वापस से मेरी रेंज के अंदर एक्चुअली करने क्या आ रहा है, क्यों आ रहा है, क्या रीजन है इसका नीचे की तरफ आने का। एक तो मेरे जो पॉइंट ऑफ एक्शन है वहां पर इन फॉर्मेशंस का बनना, फॉर्मेशंस बनने के बाद इसका अप साइड की तरफ ब्रेकआउट कर देना, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, सारे ब्रेकआउट एक्चुअल सारे ब्रेकआउट्स हो रहे हैं और प्राइस आपका अप साइड की तरफ मूव कर रहा है। अब अगर इसको ऊपर जाना तो चला जाए, लेकिन इतने सारे स्ट्रॉन्ग सिम्टम्स दिखा देने के बाद में प्राइस हमारी वापस से मेरी रेंज के अंदर करने क्या आ रहा है, इस रेंज के अंदर आया ही क्यों, आया तो आया, यहाँ से इसको टर्न हो जाना था ये अपसाइड की तरफ, है ना। ये क्वेश्चंस एक्चुअली हमें करते रहना होता है मार्केट से। ऊपर की तरफ अगर जाना था तो ये चला जाता, इसने हमारी रेंज को नीचे की तरफ क्यों ब्रेक किया? अब ये होता है कि जिस स्टॉक के अंदर हमें करनी थी शॉर्ट सेलिंग, उसने बाई साइड में ट्रेडर्स को किया ट्रैप, और अब, अब फिर हम लोग यहाँ से उन लोगों के स्टॉप लॉस लेने के लिए काम करते हैं जिन्होंने एक्चुअली यहाँ से बाई किया हुआ है। और ये पॉसिबल सिर्फ और सिर्फ हो पाया आपके पॉइंट ऑफ एक्शन की वजह से, वेयर टू यूज, यानी कि जो आपका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन था और बाई और सेल जो भी करना था, इतनी सारी एनालिसिस आपने इसको करने से पहले की और अभी ये क्लियर हुआ। समझ में आया ना कि आपका एक पॉइंट ऑफ एक्शन है ये वाला एरिया, प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, जैसे भी है। तो प्राइस ने आपके पॉइंट ऑफ एक्शन पर आने से पहले कुछ मूवमेंट, कुछ डायरेक्शन दिखाया अप साइड की तरफ, है ना। और यहाँ पर जाते हुए फिर प्राइस ने क्या किया, एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। ये मदर कैंडल की एग्जांपल अभी मदर कैंडल से रिलेटेड आपको काफी सारी फॉर्मेशन दिखेंगी। जिन लोगों को वीडियो हमने शेयर किया ना, उन वीडियोस में भी देखिए बहुत सारी फॉर्मेशन हमने बताई हुई है और आगे की क्लासेस में भी हम बताएंगे। इससे पहले जो क्लासेस हुई उसमें भी हमने फॉर्मेशन बताई है, वन आवर का टाइम फ्रेम बताया, उसको भी इसी के अंदर हम लोग रखेंगे। तो मदर कैंडल जस्ट ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, इसको हमने देख लिया है इस एक जगह पर। अब ये बन गया, प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना है, ऊपर अगर इसे निकलना है तो फिर ये निकल जाए। प्राइस डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा था तो ऊपर चला जाए ना, इसने मदर कैंडल फॉर्म कर दी, यहाँ से हमें ब्रेकआउट दिखा दो, ब्रेकआउट के बाद में फिर ये ऊपर की तरफ चला जाए इस तरह से। ये क्यों इसने ऊपर की तरफ क्लोजिंग कर दी, हमें तो शॉर्ट सेलिंग करनी है तो हम तो बाई करेंगे नहीं। जैसे ही प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आएगा, जैसे ही आ जाए, आप समझ लेना कि आपने बहुत सही एनालिसिस की है आज के दिन। प्राइस नीचे निकले, आप कर देना शॉर्ट। उस वक्त का जो स्विंग, स्विंग लगेगा वहां पर हम लोग फिर अपने स्टॉप लॉसेस लगाएंगे। स्टॉप लॉस के और भी रूल्स हैं, ये धीरे धीरे करके पता चलेंगे आपको। ये होता है फेक ब्रेकआउट, और ये फेक ब्रेकआउट बहुत से लोग बता देंगे। आप खुद भी जब आप रीड करते होगे मार्केट के अंदर तो समझ में आता होगा फेक ब्रेकआउट है, लेकिन ये मार्केट चल जाने के बाद उससे पहले कैसे देखेंगे, ये होता है तरीका, है ना। और यहाँ जो हमने वॉल्यूम का यूज बताया है ना, इस तरह से वॉल्यूम का यूज करना है। इन्फॉर्मेशन में सिर्फ प्राइस के ही अकॉर्डिंग ना चलो, वहां पर फिर हम लोग वॉल्यूम्स को भी देखेंगे। और जो इसका टाइम फ्रेम होता है ना इन्फॉर्मेशन का, क्योंकि हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर काम करें, सिंपल सी चीज़ है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम होगा, फाइव। ये तो थी एक साइड की, एक साइड इन द सेंस कि हमने शॉर्ट सेलिंग की। अब यहाँ पर हमें बाइंग करनी, तो बाइंग के लिए क्या कुछ अलग से थोड़ी ना है, इसी का जस्ट वाइस वर्सा हो जाता है। एक तो ये फॉर्मेशन हो गई, अब दूसरा जस्ट आप इसका वाइस वर्सा कर दो, आपको करनी है बाइंग, ये आपका एरिया है, इस एक जगह से हमें बाइंग करना है। प्राइस क्या कर रहा है, ये इस तरह से नीचे की तरफ आ रहा है यहाँ पर, या मान लीजिए पॉइंट ऑफ एक्शन आने, पॉइंट ऑफ एक्शन पर आने के लिए प्राइस ने क्या किया ना, डाउन से अप साइड का मूवमेंट दिखा और ये आपके पॉइंट ऑफ एक्शन पर आ गया।
अब यहाँ से मैं काउंट करना होता है कि कहाँ पर फॉर्मेशंस फॉर्म हो रही हैं। अभी जैसा हमने बताया एग्जाम्पल के लिए हम अपनी मदर कैंडल को ले रहे हैं, तो यहाँ पर ये वाली कैंडल बन गई और यहाँ पर जिस तरह के वॉल्यूम के स्ट्रक्चर हमने आपको बताया उस तरह के वॉल्यूम के स्ट्रक्चर क्लियर है, हमें बाइंग करनी है। अब यहाँ से क्या हो रहा है, ये बन गई ना फॉर्मेशन अपनी। अब प्राइस आपके डायरेक्शन में जाने के बाद में फिर से नीचे की तरफ गिर जाए तो क्या करेंगे लोग, क्या करेंगे यहाँ पर जो रिटेलर होगा हमारी आपकी तरह, जिसको कि नहीं समझ है कि कैसे इन्हें ट्रेड करना होता, उसने तो जिधर ब्रेकआउट हुआ उसने मार दिया और यहाँ से प्राइस फिर अपसाइड की तरफ जाने लगा। अब अगर उसने मार दिया, यानी कि जिन लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग की, जरूरी नहीं है कि प्राइस यहाँ पर डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग करने के बाद में ऊपर ही भाग जाएगा, नहीं भी भागेगा। अगर नहीं गया तो मतलब ये आज आपका दिन नहीं है, आपको ट्रेड नहीं करना, आपको सिर्फ पिक्चर देखनी है। मार्केट खत्म हो जाने के बाद में इसके ऊपर बैठ करके माथा नहीं पीटना है अपना कि हम तो कर ही नहीं पाए, हमें तो आता ही नहीं है, हमें तो समझ भी नहीं है, पता नहीं क्या समझाया गया, या ऐसा तो नहीं कि हम ही बेवकूफ़ है, हमारी किस्मत खराब है, हमारा तो ट्रेड लेते हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में चला जाता है। ये सब करना ही नहीं, सोचना ही नहीं है, बाइंग करनी है हमें, किसी भी कंडीशन में बाइंग करेंगे, सेलिंग नहीं करेंगे। प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है, चला जाए। हम जो पिक्चर देखना चाहते हैं मार्केट वही पिक्चर्स फॉर्म करती, तभी हम अपना काम करेंगे। हमने सोचा था हम बाइंग करेंगे और बाइंग करने के स्ट्रक्चर्स मेरे कौन कौन से होंगे, ये मार्केट स्ट्रक्चर फॉर्म करे उससे पहले आपके दिमाग में छप जाना चाहिए। एग्जैक्ट नहीं हो सकता लेकिन प्राइस एक्शन वैसे ही होने चाहिए, तभी हम लोग आगे की तरफ उसके अंदर कुछ अपना एनालिसिस को कंटिन्यू करते हैं। अदरवाइज हमें करनी है बाइंग, नीचे की तरफ हम छोड़ देंगे उसको, जाने दो। लेकिन अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर देने के बाद में ये अपसाइड की तरफ गया, मतलब कि जो आप सोच रहे थे सही था। यहाँ पर जिन लोगों ने भी स्टॉप लॉस लगाए होंगे, सेल किया होगा ना, स्टॉप लॉस कहाँ होंगे, इस जगह पर होंगे, या जो प्रीवियस स्विंग होगा वहां पर होंगे। जाओ चुपचाप उनके स्टॉप लॉसेस ले लो। ये ट्रिक्स होती हैं। अभी इसका एक नहीं, हम क्या कर रहे थे अभी तो चार्ट चल ही रहा था ना शायद अपना, ये देख रहे हैं यहाँ पर देखिए ये फॉर्मेशन बनी अपनी। इसके बाद से क्या हुआ कि प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया, यहाँ पर प्रॉपर क्लोजिंग नहीं हुई, लेकिन एक कैंडल को अप साइड की तरफ ब्रेक किया गया, सस्टेन नहीं हुई मार्केट, और यहाँ से सीधे ये नीचे की तरफ गिर गई। यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। ये एक एग्जांपल है, सिर्फ ऐसा एक नहीं, आपको बहुत सारे एग्जांपल मिलेंगे, इस तरह के बहुत एग्जांपल मिलेंगे। जैसे कि और हम लोग अगर पीछे से चलें, जैसे ये एक बड़ी सी कैंडल है हमारी, एक ये कैंडल बन गई, नीचे की तरफ क्लोजिंग, प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है। फिर से देखिए यहाँ पर ये इंटरनल स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुए, है ना, एक ये फॉर्मेशन बन गई। प्राइस ने क्या किया, अप साइड की तरफ क्लोजिंग की, ये अपने रेजिस्टेंस को एक्चुअली प्रोटेक्ट करता आ रहा है। यहाँ से ये रीडिंग्स होती हैं, देखिए ये एक बड़ी सी कैंडल बन गई, बाद में आप आगे की तरफ आ जाइए, यहाँ पर देखिए क्या हुआ, फिर से रेजिस्टेंस बन गया, प्राइस ने क्या किया, डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट, यहाँ पर अप साइड की तरफ निकलने की कोशिश की, लेकिन फिर मार्केट ने क्या किया ना, डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट।
और अभी ये नीचे की तरफ। कोई भी एग्जांपल आप उठा लो, ये होते हैं फेक ब्रेकआउट्स। और फेक ब्रेकआउट्स आपको किसी भी टाइम फ्रेम पर कैसे भी आप यूज़ करो, बहुत बेहतर इसका आप, आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। एक क्वेश्चन ये उठता है कि जिस भी चीज़ को आप कंटिन्यूअस यूज़ करते रहो तो मार्केट में वो काम करना बंद कर देती है। ये एक मिथ है देखिए एक तरह का। हम लोग इसके ऊपर बहुत हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकते। हमें पर्सनली क्या लगता है, जो भी लोग ये बोलते हैं कि यार एक सिस्टम अगर आप पकड़ लोगे ना तो मार्केट में फिर वो काम करना बंद कर देता है, वो एक तरह की मार्केटिंग स्ट्रेटजी हमें लगती है, जिसका एक्चुअली मार्केट में काम करने वालों से कुछ लेना देना नहीं होता है। वो सिर्फ फाइनेंशियल एक ग्रोथ करने के लिए जो कि एक एक प्रॉपर एक जो लॉबी है उसने अपना एक थीम बना रखा है या किसी भी सिस्टम को आप यूज़ करो वो ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, ताकि फिर आप और पढ़ो और पढ़ो, नया पढ़ते रहो, नया पढ़ते रहो। जो भी चीज़ हम बता रहे हैं ना, आप इसको कहीं किसी स्टॉक में आज से 10 साल 20 साल के बाद लगाओगे ना तब भी काम करेगा। ऐसा आप हम इसलिए बोल रहे हैं, आप मान लीजिए 10 साल बाद यूज़ कर रहे हो किसी चीज़ को, हमने अगर कोई सिस्टम बताया, आप 2 साल 3 साल यूज़ करोगे, 3 साल तक कॉन्टिन्यूस एक सिस्टम के ऊपर प्रैक्टिस करके ऐसा होता है कि फिर आप उस सिस्टम को अच्छी तरह से समझने लगते हो। एक सिस्टम ही काफ़ी होता है ज़िंदगी बदलने के लिए या ज़िंदगी भर उसी सिस्टम पर काम करने के लिए। सिर्फ आप एक सिस्टम को मास्टर कर लो। जस्ट इमेजिन कि हम अगर आपको वीएसए पढ़ा रहे हैं, स्प्रेड एनालिसिस के अकॉर्डिंग आप स्टॉक्स को ट्रेड करने लगो, 2 साल 3 साल 4 साल जब आप उसको ट्रेड करने लगोगे ना तो समझ में आ जाएगा, इसके प्रॉज और कॉन्स आपको समझ में आ जाएंगे। आप उसको और बेहतर बनाते रहोगे और बेहतर बनाओगे। आपका एक स्टॉप लॉस जाएगा, री एनालिसिस करोगे, समझ में अच्छा ये प्रॉब्लम है, नेक्स्ट ट्रेड में वो सही हो जाएगी। फिर स्टॉप लॉस जाएगा, फिर समझ में आ जाएगा कि ये प्रॉब्लम है, उसको नेक्स्ट में आप और इम्प्रूव करोगे, तो वो ऑटोमेटिक इंप्रूव होती जाती है। कोई भी एक सिस्टम पर लगातार काम कर ही नहीं सकता, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, वो कभी एक सिस्टम पर काम कर ही नहीं सकता। और हम ये भी कह रहे हैं कि सिस्टम सभी कोशिश जितने भी ट्रेडर्स आपने देखे हो सबका सिस्टम फिक्स होता है, लेकिन हमेशा वो अपने सिस्टम को और इम्प्रूव करता चला जाता है, सिस्टम को चेंज नहीं करता है, इम्प्रूव करता है, बेहतर करता है पहले से। और अभी के अभी आज से हम अगर पाँच साल या छः साल पहले जिस तरह से हम ट्रेड करते थे, सिस्टम मेरा वही है, लेकिन बहुत सारे चेंजेस हमने किए हैं उसके अंदर। ऐसा थोड़ी ना कि हमने सिस्टम चेंज मतलब बिल्कुल ही रिमूव कर दिया, रिप्लेस कर दिया, नहीं, वैसे हम काम कर रहे हैं, वैसे मेरी कैंडल्स रीडिंग चल रही है। आप 2 साल 3 साल पहले कोई वीडियो उठा के देख लो, अभी का देख लो, सब में सारी चीज़ें सेम है। ये हम क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस होते हैं। तो कभी भी इस चीज़ से घबराना मत, या फिर प्रैक्टिस करने से पहले ये सब मत सोचना कि अभी तो हम कर रहे हो, 2 साल बाद हमारा क्या होगा।
ऐसा कुछ नहीं होता है। तो इस चीज़ से बिल्कुल बेफिक्र हो करके प्रैक्टिस करना, ठीक है ना। ये समझ में आया? हमने आपको एक शॉर्ट का बताया और यहाँ से सेम चीज़ आपकी बाइंग की थी, हमें बाइंग करनी, प्राइस ने यहाँ पर डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग दी, अप साइड की तरफ प्राइस अगर आपका मूव करेगा तो फिर यहाँ से हम लोग बाइंग करेंगे। ये होता है आपका फेक ब्रेकआउट, सबसे पहली फॉर्मेशन है ये। क्लियर कट डायरेक्शन, पता चल जाएगा आपको प्राइस आपका बाई होना है या सेल होना है। इन फॉर्मेशन से आपको ये समझ में आ जाएगा। जहां पर भी लगे कि आपका ट्रेंड क्लियर है, आपको करना है बाई, इसने डाउन साइड की तरफ आपको फेक ब्रेकआउट दिखाया है, वापस से प्राइस अगर आपका अप साइड की तरफ जाए, क्लियर है, ये बाई ही होगा, बाई होगा। यहाँ से आपको क्या करना है, शॉर्ट सेलिंग करनी, प्राइस अप साइड की तरफ आपको क्लोजिंग दिखा दे और वापस आकर के डाउन साइड की तरफ गिर जाए। आप सेल के लिए बैठे थे, आपने बाई किया ही नहीं था। जैसे ही आपको ये फॉर्मेशन आपको आपके चार्ट पर दिख जाए ना, आप समझ लेना आज आपका दिन है, लगा दो क्वांटिटीज, ये गिर ही जाएगा। ये है ना, अप साइड की तरफ इसने ब्रेकआउट दिखाया, डाउन साइड की तरफ आने दी, हम बाइंग करेंगे नहीं। जैसे क्लोजिंग आप कर दो शॉर्ट, समझ में आया ना, ये इस तरह से काम करेगा। और हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक काम करिए, सभी लोग रिज्वाइन करिए फटाक से, सेम लिंक से जल्दी से रिज्वाइन कीजिए। ये होता है कि एक्चुअली रिजेक्शन कैंडल ट्रिक होती है ये, इसको आप एनालिसिस भी बोल सकते हो, रिजेक्शन कैंडल ट्रिक। इस रिजेक्शन कैंडल में होता है क्या बेसिकली, देखिए इसमें हम लोग टोटल टू टू फाइव कैंडल्स लेकर के चलते हैं। टू टू फाइव कैंडल्स याद रखना, टाइम फ्रेम फाइव मिनट का ही रहेगा। टू टू फाइव कैंडल्स। अब इन कैंडल्स का यूज हम लोग कैसे करते हैं, प्राइस आपका कंटिन्यू डाउन, या इस, इसको देखिए, ए एक दो तीन चार, प्राइस गिर रहा है लगातार। यहाँ पर आपको किसी भी एक कैंडल के कॉन्टिन्यूअसली लोस ब्रेक होते हुए दिखाई पड़ेंगे। जब जब प्राइस आपका लो ब्रेक करेगा, यहाँ पर आपको मूवमेंट्स दिखाई पड़ते चले जाएंगे। जैसे जैसे आपकी जो लोज हैं वो ब्रेक होंगे, जैसे कि यहाँ पर लो ब्रेक हुआ, इस जगह पर लो ब्रेक हुआ, यहाँ पर लो ब्रेक हो गया, है ना। लेकिन एक पॉइंट ऐसा आता है कि जहां पर फिर प्राइस आपका ये जो लोज इसने ब्रेक किए हैं ना, इन लोज को ब्रेक करना ये बंद कर देता है। और इसकी कुछ फिक्स कैंडल्स नहीं है कि चार कैंडल्स के बाद या पाँच या छः या सत्रह या बीस कैंडल के बाद में लो ब्रेक करना बंद कर देगा। ये मैनुअली में देखना होता है। ये आप देखते कि कौन से स्टॉक पर हो, जिस स्टॉक को आप ट्रेड कर रहे हो, किसी भी स्टॉक को जाकर के नहीं देखने लगना है कि ये हो कहाँ पर रहा है। टू टू फाइव कैंडल्स हमने यहाँ पर लिख रखी, इसका क्या सेंस है। जैसे प्राइस आपका कॉन्टिन्यूसली डाउन साइड की तरफ गिर रहा है, एक कैंडल यहाँ पर ऐसी बनी <clears throat> जिसके नीचे फिर प्राइस हमारा क्लोज कर ही नहीं पाया। एक्चुअली ये नीचे की तरफ जा रहा है, इसको रिजेक्शन मिल रहा है, ये ऊपर आ जा रहा है, फिर से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ जा रहा है और ये फिर से ऊपर की तरफ आ गया। इसने क्या बना दी ना, एक विक बना दी। फिर से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है और अगेन प्राइस हमारा अप साइड की तरफ आ गया।
वो कैंडल जो कि अपने डाउन साइड की तरफ की क्लोजिंग्स को अप्रूवल ना दे, या फिर बहुत मुश्किल हो प्राइस को डाउन साइड की तरफ क्लोज कर पाना, क्योंकि ऐसा क्या रीजन रहा कि प्राइस यहाँ तो कॉन्टिन्यूसली ब्रेकआउट करते हुए आ रहा है, बट इस जगह पर आकर के ये रुक गया। हमारी जो मास्टर कैंडल बनती है वो ये वाली कैंडल बनती है, मास्टर कैंडल, ठीक है। ये है मेरी मास्टर कैंडल। <clears throat> मास्टर कैंडल क्यों? क्योंकि इसके नीचे फिर क्लोजिंग्स हो नहीं रही। करना क्या होगा, देखिए एक्चुअली ये रिजेक्शंस होते हैं। <clears throat> देखने से लगेगा कि प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ कॉन्टिन्यूसली फॉल हो रहा है, कॉन्टिन्यूसली गिर रहा है, बट क्योंकि ये रिजेक्शन है और ये वाली जो कैंडल हमारी मास्टर कैंडल, ये प्राइस को नीचे की तरफ जाने नहीं दे रही, यहाँ से मिल रहे हैं इसको रिजेक्शंस। प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जंप ले रहा है, बार बार जंप ले रहा है। इसके दो तरीके होते हैं, एक तो होता है नेकेड या फिर डायरेक्ट बोल सकते हैं, और दूसरा होता है इंटरनल स्ट्रक्चर्स। एक तो डायरेक्ट हम लोग पोजीशंस अपनी ले लें, और दूसरा होता है इनके जितने भी इंटरनल स्ट्रक्चर्स हुए हैं ये थोड़ा सा एग्रेसिव माना जाता है प्राइस एक्शन के अंदर। इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग हम पहले से ही प्रेडिक्ट करते हैं कि ब्रेकआउट हो जाएगा। बहुत बार होता है लेकिन बहुत बार नहीं भी होता है। जब तक प्राइस हमारी मास्टर कैंडल को क्रॉस नहीं कर लेता तब तक हम यही मानते हैं कि प्राइस ने अभी कोई क्लियर कट डायरेक्शन नहीं मिला। क्योंकि जब हम स्टॉक्स को ट्रेड करें तो वहाँ पर बेनिफिट ये मिल जा रहा है, मान लीजिए हम निफ्टी हिंडाल्को को ट्रेड कर रहे हैं तो वहाँ फिर हमें मेटल सेक्टर देखने को मिल जाएगा। <clears throat> मे बी चांस है हिंडाल्को आपका इंटरनल स्ट्रक्चर्स को अप साइड की तरफ ब्रेक कर दे, बट जो आपका मेटल सेक्टर वो डाउन साइड की तरफ ही ब्रेकआउट कर रहा है, तो यहाँ पर फिर हम लोग रुक जाते हैं, नहीं करेंगे, क्योंकि चांस है प्राइस हमारा मास्टर कैंडल के पास से रिजेक्ट हो जाए, एक फेक ब्रेकआउट दिखाए, जैसे कि प्रीवियस फेक ब्रेकआउट के अकॉर्डिंग हमने स्टॉप लॉसेस लिए, अब यहाँ पर हमारे स्टॉप लॉसेस चले जाएं। समझ पा रहे हैं ना? इसका बेनिफिट हमें किस तरह से मिल सकता है? एक जो दूसरा तरीका है कि यहाँ पर इंटरनल स्ट्रक्चर्स के तो ब्रेकआउट हो रहे हैं, बट जब हम लोग मेटल सेक्टर को देख रहे हैं तो वो भी अपने जो रेजिस्टेंस उसको अपसाइड की तरफ ब्रेक कर रहा है। Then chances are very high के प्राइस यहाँ पर आपके मास्टर कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग मार दे, और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर ये होता है अप्रूवल, एक तरह का कंडीशंस बनती हैं कि फिर हम लोग यहाँ से बाइंग करते हैं। <clears throat> इसमें वॉल्यूम के भी अपने स्ट्रक्चर्स होते हैं, वॉल्यूम्स को कंफ्यूज हो जाओगे आप, अभी वॉल्यूम्स को थोड़ा सा रोक के रखते हैं। <clears throat> समझ में है? इतनी चीज़ समझ में आई? अब इन तीन कैंडल्स को आप छोड़ दो, यहाँ पर हमने क्या लिखा ना, टू टू फाइव कैंडल्स, ये स्ट्रक्चर याद रखना अपना, ये वाला जो स्ट्रक्चर बना ना ये तीन कैंडल्स का, इसको याद रखना, काम सारे इसी से होंगे। ये मान लीजिए ऊपर से नीचे की तरफ आया था, कोई और स्ट्रक्चर होगा वो डाउन से अप साइड की तरफ जा सकता है, मिल करके ही काम करेंगे। अब यहाँ पर सारी कैंडल्स को छोड़ करके हम लोग सिर्फ मास्टर कैंडल को पकड़ते हैं। जस्ट इमेजिन कि ये मेरी मास्टर कैंडल है, ये मास्टर कैंडल है आपकी, या इसको मर्ज करके ही चलते हैं, यहाँ से लेते हैं यहाँ। देखिए जैसे इंटरनल स्ट्रक्चर्स के ब्रेकआउट आपके अप साइड की तरफ हो जाए, हम्म, दो तीन, जैसे ब्रेकआउट आपके इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अप साइड की तरफ होने लगे आप ये समझ लेना, क्योंकि हम लोग इस स्टॉक के अंदर क्या कर रहे थे, बाइंग। तो हाँ, इसके अंदर हम लोग कर रहे थे बाइंग। प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आने के बाद में रिजेक्शन कैंडल्स बनाने लग गया, ये रिजेक्शन कैंडल्स फॉर्म करने लगा अपनी मास्टर कैंडल के बाद में। ये कुछ कुछ मिलता जुलता पहले फॉर्मेट से ही है, लेकिन पहले में क्या था, वो एक मदर कैंडल टाइप की कॉन्सेप्ट्स थे, वहां पर कुछ इस तरह की फॉर्मेशन हमने देखने को बताई। यहाँ पर कंपलसरी नहीं है कि मदर कैंडल बना दे, <clears throat> ये तो मदर कैंडल नहीं है। यहाँ पर प्राइस ने क्या किया ना, डाउन से अप साइड की तरफ ब्रेकआउट मार दिया। ऊपर की तरफ अगर ये निकल रहा है तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, अपनी मास्टर कैंडल में एक तरीका जो भी हमने बताया, तो डायरेक्ट इंटरनल स्ट्रक्चर्स जैसे ही अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर रहे हैं, हम लोग यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। या फिर एक जो कंफर्मेशन के साथ में होता है, इंटरनल स्ट्रक्चर्स ही जैसे अप साइड की तरफ आपके क्लोजिंग मार दे, यहाँ से फिर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर देते हैं अपना। और इसका जस्ट एक वाइस वर्सा आप समझ लो कि प्राइस हमारा अप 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 में जा रहा है, ये पहुंच गया मेरे बिल्कुल रेजिस्टेंस पॉइंट तक, <clears throat> यहाँ तक पहुंचा। हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है, ये तो बाई का हो गया ये वाला, अब हमें करनी है शॉर्ट सेलिंग। प्राइस हमारा डाउन से अपसाइड की तरफ जा रहा है, मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन पर आकर के बिल्कुल ये रुक गया पॉइंट ऑफ एक्शन पर। अब यहाँ पर क्या हो सकता है कि प्राइस अभी तो ये कॉन्टिन्यूसली अपने हाई को ब्रेक कर रहा था ऊपर की तरफ यहाँ पर, बट यहाँ से फिर इसने हाई को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया, फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ जा नहीं पा रहा है, जाने की कोशिश कर रहा है लेकिन फिर ये डाउन साइड की तरफ आ जा रहा है ऐसे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, विक बन जा रही है, फिर से ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, फिर से रेंज के अंदर आ जा रहा है। मतलब कुल मिलाकर के हमारी जो मास्टर कैंडल है इसके अंदर इसकी क्लोजिंग नहीं हो पा रही, पॉसिबल नहीं हो पा रही, और प्राइस हमारा फिर से नीचे की तरफ गिर रहा है ऐसे करता हुआ। तो जैसे ही प्राइस या तो इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग अगर हम लोग काम करेंगे तो स्टॉप लॉसेस स्टॉप लॉसेस थोड़े छोटे आते हैं, और जैसे ही प्राइस ने हमारी रेंज के नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी, श्योर ये candlestick patterns जो हम बता रहे हैं आपको, ये कैंडलस्टिक पैटर्न आप किसी बुक में नहीं मिलेंगे, कहीं पर भी नहीं मिलेंगे, कहीं नहीं मिलेंगे ये सब। ये मेरी अपनी खुद की ऑब्जर्वेशन है, ये मेरी अपनी खुद की ऑब्जर्वेशन है जो हम आपको बता रहे हैं। ये स्ट्रक्चर आप सोच रहे हैं जाओ कि हम मार दें आरसीटी या रिजेक्शन कैंडल ट्रिक की हमको मिल जाएंगी, नहीं मिलेगी। आप सर्च करके देख लो, कहीं पर कोई फॉर्मेशन आपको समझ मिलेगी ही नहीं, है ही नहीं, नहीं मिलेगी आपको। तो बहुत ध्यान से समझना है इसे, क्योंकि अगर ये निकल गया आपके दिमाग से तो फिर आपको कहीं मिलने वाली नहीं है। ये तो रहा आपका अप साइड का और ये रहा डाउन साइड का, क्लियर कट डायरेक्शन देती है। अगर ये कैंडल्स आपको मिल गए तो प्राइस आपका अप जाएगा या डाउन जाएगा, ये पता चल जाएगा आपको इससे। और अब ये दो ही है, इसमें वॉल्यूम का यूज हमने आपको बताया नहीं, पहले प्राइस का करिए, वॉल्यूम्स का जितना भी यूजेस है हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट वीक आप लोगों का इसके ऊपर याद रखिएगा, इसको क्लास में हम लोग फिर इसकी वॉल्यूम के ऊपर डिस्कशन करेंगे, इसे याद रखिएगा।
वो तो पहला हो गया और ये था आपका सेकंड वाला। अब ये भी आपको पता होगी फॉर्मेशन, ये स्ट्रक्चर आपको मालूम होगा। देखिए इसको हम लोग क्या करते हैं ना, masking with baby candle. Mask का मतलब समझते हैं ना, किसी भी कैंडल को छुपा लेना, इंगल्फ के नाम से इसको, इसका जो, जो आप लोग जानते हो इंगल्फिंग कैंडल है ना, बेसिकली अपनी प्रीवियस कैंडल को पूरी तरह से मास्क कर लेती है वाली। और इसके बाद में सारी चीज़ें वही होंगी कि यहाँ पर फिर मदर कैंडल्स बनने लगती हैं, बेबी कैंडल सॉरी, कई सारी बेबी कैंडल्स बनेंगी। मास्टर कैंडल कौन सी बनती है मेरी, ये वाली कैंडल। इस फॉर्मेशन का, इस फॉर्मेशन का यूज़ कैसे करेंगे? एक चीज़ जो तीनों ही फॉर्मेशन में कॉमन थी, बिल्कुल कॉमन थी, वो है मेरा point of action. Point of point of action तीनों में कॉमन है। कहाँ पर यूज़ करना है, क्योंकि पॉइंट ऑफ एक्शन से अलग कहीं पर भी अगर ये फॉर्मेशन बन रही तो इसका मतलब कि वो मेरे काम की नहीं है, हम यूज़ नहीं करेंगे उसका, किसी किसी भी काम की नहीं है वो। डायरेक्शन क्लियर। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं इसमें, इसको थोड़ा उससे सुनिएगा। देखिए एक तो ये फॉर्मेशन मान लीजिए इसका जो कलर होता है, इस कैंडल का जो कलर होता है वो होता है पॉजिटिव कैंडल। जो अपनी मास्टर कैंडल है, बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर डिपेंड करती है। अगर इसका कैंडल, इस कैंडल का कलर होता है ग्रीन तो हम लोग करते हैं सेल। अगर ग्रीन है तो हम लोग सेल करेंगे। या फिर यहाँ पर इस वाली कैंडल का अपना कलर हम लोगों को मिलता है रेड। कहाँ पर ड्रॉ करें, इसे यहाँ पर कर देते हैं। एक ये छोटी सी कैंडल, पहले तो मास्किंग, मास्किंग ज़रूरी है, ये अपने आप में बहुत स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन है। सिर्फ मास्किंग को लेकर के भी हम लोग बहुत सारे ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, सिर्फ मास्किंग को लेकर। उसके बाद में जब बेबी कैंडल्स फॉर्म हो जा रही हैं, वॉल्यूम का जो रोल है, इससे पहले ही जिसमें हमने बताया ना कि वॉल्यूम का रोल हम बाद में बताएंगे, और ये इन दोनों में वॉल्यूम का रोल लगभग लगभग सेम ही है। एक का बता देंगे तो दोनों का क्लियर हो जाएगा अपना। कितनी बार हम टाइम फ्रेम बताएं, बोला ना पाँच मिनट का टाइम फ्रेम होगा, सब लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशन है। अब अगर फर्स्ट वाली कैंडल, इस वाली कैंडल का कलर हमारा हो जाता है ब्लैक, हम्म, ये ब्लैकिश हो जाती है, वहीं फर्स्ट वाली कैंडल हमारी नेगेटिव बनती है, तो फिर हम लोग इसको बाइंग करते हैं, फिर यहाँ से बाई होता है। दोनों में ये फर्क है। अब तीनों फॉर्मेशंस के अंदर जितनी फॉर्मेशन भी हमने बताई ना, तीन पांच हम एक्चुअली बताने वाले थे, बाकी हम दो नहीं बताएंगे, ये तीन ही रखेंगे। तो इन तीनों फॉर्मेशन में जब आप काम करोगे, तो कॉमन चीज़ जब निकालोगे तो आप देखोगे कि हम लोग एक्चुअली कुछ अपोजिट कर रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शनल ट्रेड है अपने ये। अगर ये ग्रीन कैंडल है तो फिर यहाँ से इसको बाई होना चाहिए, इसको हम सेल क्यों कर रहे हैं?
क्योंकि मेजोरिटी यही काम करेगी। और बहुत हद तक देखोगे कि किसी दिन ये बाई हो रहा है तो फिर बहुत अच्छे से बाई हो जाएगा, लेकिन उस दिन अपने आप ये मत करना कि तो बाई हो गया, अच्छा यहाँ से हम बाई भी कर सकते हैं, आपके लिए नहीं है बाई, क्योंकि हम लोग जिस मेथड के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं हमें चाहिए स्टॉप लॉस उनके जिन्होंने बाई कर रखा है। <clears throat> तो जैसे प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आने लग जाए, जैसे ही डाउन साइड की तरफ आने लगे, आप लोग शॉर्ट सेलिंग कर देना। और अगर यहाँ पर आपको कहीं पर फेक ब्रेकआउट दिख जाए तो ये समझ लेना सोने पे सुहागा है, यहाँ से फिर हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। बहुत अच्छी कंफर्मेशन, बहुत अच्छी फॉर्मेशंस आप यूज़ करने लगोगे ना, आपको दूसरी किसी फॉर्मेशन के मतलब एक जो शुरुआती बेसिस पर दिक्कत आती है ना, स्टार्टिंग का, कैसे करें, कहाँ से, ये तो बहुत बेसिक बेसिक सी फॉर्मेशन है, बहुत बेसिक फॉर्मेशन है। ट्रेड एग्जीक्यूशन जब हम लोग करेंगे तो फॉर्मेशन अपनी चेंज हो जाती हैं, सारी फॉर्मेशंस कैंडल्स चेंज हो जाएंगी। अगर कैंडल्स चेंज हो रही है तो कैंडल्स के पीछे के बनने वाली जो साइकोलॉजी होती है वो साइकोलॉजी चेंज हो जाएगी। अभी हमने आपको क्या किया है, नेकेडली सिर्फ इन फॉर्मेशंस पूरी फॉर्मेशन बता दी, अभी इसके पीछे की साइकोलॉजी हमने बताई नहीं। साइकोलॉजी बता, बताने बैठेंगे एक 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 घंटा ऐसे ही चला जाएगा। तो ठीक है, जो भी साइकोलॉजी बन रही बन रही, उसका अब एक्चुअल आउटपुट ये होता है, जो आउटकम होगा वो ये होगा। तो जो काम की चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा टीम छम अगर हम आपको बता भी दें तो कंफ्यूज हो जाओगे, फिर उससे फ़र्क नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा फिर दिक्कत आने लगेगी, ये भी करें वो भी करें। मल्टी कंफर्मेशन एक हद तक अच्छा लगता है, बार बार जब हम लोग मल्टी कंफर्मेशन लेने के लिए बैठते हैं ना, जितनी ज़्यादा चीज़ आप सीखते चले जाओगे लगेगा कि अच्छा ये भी दिखने लगा है, क्योंकि जिस मार्केट में हम लोग काम करें वो बहुत मैजिकल मार्केट है। आप बॉलिंजर बैंड लगा लो, आपको ये लगेगा कि पूरी मार्केट बॉलिंजर बैंड से चल रही है। डिमांड सप्लाई आप लगा लो, हमने आपको ये तीन फॉर्मेशन बताई, आपको देखिएगा जब आप लाइव मार्केट में काम करने बैठोगे तो इन सारी फॉर्मेशन को आपको लगेगा पूरी मार्केट इन फॉर्मेशन से ही चल रही है। जब हम आपको बुलिश बेरिश कंटिन्यूएशन पढ़ाएंगे तो आपको लगेगा कि सारी मार्केट ऐसे ही चले। फिर जब हम आपको आवरली टाइम फ्रेम की एक्सरसाइज कराने बैठेंगे तो आपको लगेगा सारी मार्केट ऐसे ही चल रही है। जिस एंगल से देखो मार्केट आपको उसी एंगल से दिखाई देने लगती है और यही लगता है कि मार्केट ऐसे ही काम कर रही है। तो फिर आप बॉलिंजर बैंड पढ़ लो, आप एस एम सी कॉन्सेप्ट्स पढ़ लो, आप प्राइस एक्शंस पढ़ लो, आप वॉल्यूम प्राइस रीडिंग्स पढ़ लो, आप एस एम ए रीड कर लो, आप ग्रह नक्षत्र चंद्रमा सूरज ये सब देख करके ट्रेड करने लग जाओ ना, तो आपको मार्केट फिर बीस तरह से दिखाई पड़ेगी। एक चार्ट आपको बीस पॉइंट ऑफ व्यू देगा। हो गए कंफ्यूज, काम कैसे करें। अब साइकोलॉजिकली आपको लगेगा, अनकॉन्शियसली आपको यही लगेगा कि हमको आता बहुत कुछ है, लेकिन जब काम करने जा रहे हो तो ना वो जो बहुत कुछ आ रहा है सारी चीज़ें एक साथ यूज़ कर रहे हो, काम नहीं हो ही नहीं सकता ना, कंफ्यूज हो जाओगे। सिर्फ लेक्चर ही है जो हम बोल रहे हैं, लेकिन ये बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं। ये सिर्फ हम इसीलिए बोल रहे हैं कि एक टाइम में मार्केट में चार्ट्स के ऊपर एक टाइम पर एक ही चीज़ देखो, बहुत है, मार्केट ऐसे ही चलेगी। <clears throat> चलिए, तो ये वाली जो फॉर्मेशन थी आरसीटी, और दूसरा मास्किंग बेबी कैंडल।
इनके एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। फर्स्ट हम लोग आरसीटी को लेंगे। पंकज जी माइक म्यूट करिए अपना।
हेलो।
पंकज साहब बोलिए।
सर सेकंड वाला जरा फिर से एक बार एक्सप्लेन कर देंगे।
सेकंड वाला
आरसीटी।
ये वाला, इसमें आरसीटी के अंदर हमने क्या बताया था कि कैंडल्स आपकी कॉन्टिन्यूसली फॉल हो रही हैं, गिर रही हैं, मतलब प्राइस आपके जो लोज हैं उसको ब्रेक करता चला जा रहा है। एक टाइम ऐसा आता है कि प्राइस फिर अपने लोज को ब्रेक करना छोड़ देगा, वो ब्रेक नहीं करेगा, वहाँ से जो इसके लोज हैं वो प्रोटेक्ट होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि एक टाइम ऐसा आते ही आता है, चाहे जो भी स्टॉक हो चाहे जो भी चार्ट हो, वो अपने लोज को प्रोटेक्ट, लोज को प्रोटेक्ट करना शुरू कर देगा और फिर यहाँ से आपका प्राइस अप साइड की तरफ निकलता है। डायरेक्शंस चेंज होते हैं तो ये रिजेक्शंस होते हैं। यहाँ से क्या होगा कि प्राइस फिर आपका लो प्रोटेक्ट करके नीचे की तरफ जाए और यहाँ से बना दे विक, और फिर यहाँ से प्राइस आपका निकल जाए ऊपर की तरफ, ऐसे विक बना दे। जगह कम है, देखिए विक बना दे और विक बना करके फिर प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल जाए। ऐसे यहाँ पर आपको हमने क्या लिखा ना, टू टू फाइव कैंडल्स मिलेंगी, तो इसको मिला करके एक और दो, दो हो सकते हैं यहाँ पर तीन हो जाए, हो सकते हैं यहाँ पर चार हो जाए, पाँच हो जाए, इसके बाद में मार्केट अप साइड की तरफ निकले। हो सकता है यहाँ पर आपको एक ही कैंडल दिखाई पड़े, इसको मिला करके दो कैंडल्स दिखाई पड़े और यहाँ से प्राइस फिर आपका अप साइड की तरफ चला जाए। हमने क्या बताया, मास्टर कैंडल। मास्टर कैंडल कौन सी होती है, ये वाली हमारी मास्टर कैंडल होती है। अच्छा होता है कि हम लोग मास्टर कैंडल के ऊपर निकले तो इस फॉर्मेशन को अपने फेवर में यूज़ कर ले जाएंगे। इसके अलावा इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग जाएंगे तो फिर हम लोग इस मास्टर कैंडल के बाहर प्राइस नहीं निकला है, वो भी रेंज के अंदर ही है, लेकिन अर्ली एंट्री लेने के लिए फिर हम लोग इंटरनल स्ट्रक्चर्स का यूज़ करते हैं मल्टी कंफर्मेशन के साथ में। अब अगर ये काम लोग स्टॉक्स के अंदर करें, आप डेरिवेटिव्स भी कर रहे हो, आपको मान लीजिए बैंक निफ्टी को ट्रेड करना है, तो फिर वहाँ पर निफ्टी, बैंक निफ्टी के सबसे हाई वेटेज स्टॉक्स निकाल लो, उनके अंदर क्या हो रहा है। अगर वो रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहे हैं और बैंक निफ्टी के अंदर आपकी मास्टर कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हुआ, इंटरनल स्ट्रक्चर्स का ब्रेकआउट हुआ है, आप अपसाइड की तरफ ट्रेड मार सकते हो। ये सेफ जोन रहता है एक तरह का। क्लियर हुआ?
जी।
अच्छा, अच्छा, माइक म्यूट कर लीजिए अपना पंकज। ओके चलिए, इसको हम लोग यहाँ से लेते हैं। प्राइस कॉन्टिन्यूसली डाउन साइड की तरफ आ रहा है, कॉन्टिन्यूसली डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। यहाँ पर आकर के इसने अपने लोस को प्रोटेक्ट किया है, इस एक जगह पर। प्रोटेक्शन के बाद में क्या हुआ, इसने अप साइड की तरफ जो इसकी मास्टर कैंडल है इसके ऊपर इसने क्लोजिंग दी। यहाँ से लगातार अपने लो को ब्रेक करता चला आ रहा है, यहाँ से लोस ब्रेक हो रहे हैं, फिर देखिए यहाँ से लो ब्रेक हो गए, जो भी इसकी कैंडल्स बनती चली ना लगातार इसके लोज ब्रेक हो रहे हैं, लो ब्रेक हो रहे हैं, लो ब्रेक हो रहे हैं और लोज ब्रेक हो रहे हैं। एक टाइम आने के बाद में यहाँ से प्राइस फिर आपका अप साइड की तरफ मूव इसने दिखाने शुरू किया। अभी भी देखिए प्राइस आपका आपके लेवल से अप साइड की तरफ ही मूव कर रहा है। समझ में आ रहा है? जस्ट आप पॉइंट ऑफ व्यू देखो कि जो आपका सपोर्ट एरिया है, जो आपका सपोर्ट पॉइंट है, मार्केट ने अभी तक उसके नीचे कोई भी एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग नहीं दी है, मतलब सेल की कैंडल नहीं बनाई है। नीचे की तरफ निकलने की कोशिश की, प्राइस फिर से आपका अप साइड की तरफ ही क्लोज हो गया। अभी भी चांसेस हैं कि प्राइस ये वाला जो अपना स्विंग है, में भी चांस है कि ये ब्रेक कर दे, ऊपर की तरफ निकल जाइए। और जब तक अपने लोज को ब्रेक नहीं कर देगा तब तक ये स्ट्रॉन्ग ही है। जस्ट लोज प्रोटेक्ट। कोई और लिख दीजिए आप, ये कौन सा है, ब्रेक हो रहे हैं ना, लगातार ब्रेक हो रहे हैं, अगेन लो। लेकिन ये वाली जो कैंडल बनी है सबसे डाउन की, इसके नीचे फिर मार्केट नहीं निकली, इसके नीचे निकली ही नहीं, इस रेंज के अंदर ही है, मतलब कि लोज प्रोटेक्ट हो रहे हैं। कई सारे कैंडल्स हमको इसके अंदर देखने को मिली है। लो की तरफ निकली, फिर ये अपसाइड की तरफ। अभी भी देखिए इसके इस इंटरनल स्ट्रक्चर्स आपको बहुत सारे दिख रहे होंगे, इतने सारे स्ट्रक्चर्स हैं, लेकिन अपनी मास्टर कैंडल के ऊपर इसने क्लोजिंग कहाँ पर दिखाई ना, इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू वॉल्यूम के साथ। ये सारे इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं। अब इंटरनल स्ट्रक्चर्स के थ्रू जब हम लोग काम करें तो यहाँ पर कई सारे कंफर्मेशंस मिल रहे हैं कि आप लोग अर्ली एंट्री कर सकते हो, लेकिन हाँ है, बट जो मास्टर कैंडल है वो ये वाली कैंडल बनती है अपनी। प्राइस ने क्या किया ना, ऊपर की तरफ क्लोजिंग की, अगेन प्राइस देखिए डाउन साइड की तरफ है, और जो इसके प्रॉपर सपोर्ट पॉइंट्स हैं, ये वाली अगर कोई अपनी रेड कैंडल है तो देखिए प्राइस यहाँ से रिजेक्ट हो गया, और इस मास्टर कैंडल के ऊपर क्लोजिंग कर देने के बाद से प्राइस हमारी इस कैंडल के नीचे नहीं, अभी भी अपसाइड की तरफ। तो इसके स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन कौन से हो जाएंगे, ये वाले। जब तक इस वाली लाइन के ऊपर ये स्ट्रॉन्ग है, अगर इसने गलती से इसके डाउन साइड की तरफ के मूवमेंट्स देखा है ना, एसएल धड़ाधड़ जाएंगे यहाँ पर, और अगर एसएल गए तो फिर ये नीचे की तरफ। स्टॉप लॉसेस कहाँ पर लग सकते हैं, या तो इस वाले स्विंग पॉइंट पर या तो इस वाले स्विंग पॉइंट पर। फॉर्मेशन बनी, डायरेक्शन एकदम ये मान करके चलो ट्रेंड क्लियर है, ये भी अप ट्रेंड में ही है, लगाओ दो स्टॉप लॉस, होल्ड कर ले जाओ उसको। इस पर हम इसलिए दिखा रहे हैं करंट अभी चल रही है मार्केट, आप कोई भी स्टॉक उठा लो उसके ऊपर काम करो। ये कौन सा है, यहाँ से देखिए ये भी ऊपर नीचे की तरफ क्लोजिंग करते चले आ रहे हैं, लो लो और ये लो पॉइंट्स। अब ये ब्लैक वाली कैंडल आ गई हमारी, इसके नीचे फिर मार्केट नहीं जा रही है। ये जो ब्लैक वाली कैंडल है इसके नीचे मार्केट नहीं गई। यहाँ से इसके कोई बात नहीं पूजा, ये ब, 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 क्या बोलते हैं, क्रिप्टो का चार्ट है, करेंसी पेयर्स हैं ये। यहाँ पर हम लोग पंद्रह मिनट या तीस मिनट भी कर सकते हैं। हम स्टॉक्स में जब काम करेंगे तो वो फाइव मिनट का टाइम फ्रेम ही रहेगा। यहाँ पर इसलिए दिखा रहे थे कि रनिंग चार्ट्स हैं, थोड़ा सा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पर स्टॉक्स में आज आप फाइव मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे। मेरा पॉइंट ऑफ एक्शन क्या है, मान लीजिए ये मेरा एक पॉइंट ऑफ एक्शन है, क्या मैं ट्रेड जितने भी करने वो सारे यहाँ से ही करने हैं, इस एक जगह से। अब प्राइस गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, लगातार ये गिर रहा है डाउन साइड की तरफ, ये गिरता ही चला आ रहा है। यहाँ पर ये है ना, ये वाला एक एरिया, और यहाँ से भी नीचे की तरफ गिर गया। इस एक जगह पर देखिए इसने प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया, इस एक जगह से प्रोटेक्शन स्टार्ट हो गया। मास्टर कैंडल कौन सी बनी मेरी, वो ये वाली कैंडल है, ब्लैक वाली कैंडल, और यही हमारे डेली टाइम फ्रेम का एरिया। ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ। एक्चुअली देखना इसमें ये होता है, आप ऐसे समझो, इस फॉर्मेशन में बेसिकली में देखना ये है कि प्राइस कभी भी गिरता ही नहीं रहेगा। वो एक समय आता है कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जाता है, इसलिए हम लोग इसको रिजेक्शन बोलते हैं। गिर रहा है गिरने दो, गिर रहा है गिरने दो, आ जाने दो, आने दो नीचे। लेकिन एक जगह पर आकर के प्राइस फिर किसी भी एक कैंडल के लोस को प्रोटेक्ट करता ही करता है, वो प्रोटेक्ट करता रहेगा। देखिए इस तरह से ये रहेगा, क्लोजिंग नहीं कर पाएगा, या अपसाइड की तरफ क्लोजिंग हो तो आपकी मार दे इस तरह से, रेंज के ऊपर ही रहे। अब ये इंटरनल स्ट्रक्चर्स हो गए, ये मेरी मास्टर कैंडल बन गई। डबल कंफर्मेशन लेने के लिए हम लोग यहाँ पर कभी कभी क्या करते हैं ना, हाई टू हाई जो क्लोजिंग होती है अपनी उसको मार्किंग स्टार्ट कर देते हैं। हायर हाइज एक तरह का, हायर हाइज का मतलब समझते हैं ना कि एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई आपकी, एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई तो ठीक है। यहाँ पर डबल कंफर्मेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं ना, हायर हाई लगा लेते हैं, हाइज। वापस से जब प्राइस रिट्रेस होने आ रहा है कर दो, स्ट्रांग तो वो वैसे भी है, लेकिन आपको लग रहा है यहाँ पर कोई कोई ट्रेड ऐसा तो इसमें कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड होता है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। क्लोज हो गया, हो जाने दो, एक कैंडल और हम वेट कर लेते हैं कि हाई के ऊपर क्लोजिंग लगा दे बस, तो हायर हाई लग जाता है यहाँ पर। प्राइस जैसे ही लो पर आ गया, अब यहाँ से हम लोग ट्रेड करना स्टार्ट कर देंगे। ये मास्टर कैंडल ही अपनी सब कुछ होती है। एक्चुअली लोअर टाइम फ्रेम पर ये जो एरिया होता है ना, ये वाली जो कैंडल होती है ये इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ पर भी सेम चीज़ वही हुई है, क्लोज मास्टर कैंडल के ऊपर हो गई क्लोजिंग, नहीं देखना है मास्टर कैंडल के ऊपर जो कैंडल क्लोज हुई एक और बन जाने दो कैंडल, बस कंफर्मेशन है, आप मार दो ट्रेड। और ले लो, टाटा पावर है, इसको भी ले लीजिए। प्राइस गिर रहा है, गिर जाने दो। <clears throat> यहाँ पर देखिए लोज प्रोटेक्टेड है, लो प्रोटेक्टेड है, हाई के ऊपर मार्केट नहीं जा रही है, लो प्रोटेक्टेड है। लेकिन अभी हमें नहीं पता कि ये जैस, जैसे टाटा पावर ही हो गया ना, लो, यहाँ पर भी देखिए लोज ब्रेक हो गए। अभी ट्रेंड क्लियर होता है कि मैं करना क्या है, लो लोज यहाँ पर सीधे क्लोजिंग होती आ रही, लेकिन एक ना एक कैंडल ऐसी आएगी जहाँ से लो प्रोटेक्टेड और फिर हाइज ब्रेक होने शुरू होते हैं। प्रैक्टिस करना है इसकी, आप लोग फिक्स करना होता है, इसलिए हम बोलते थे फाइव मिनट का टाइम फ्रेम, आप किसी भी टाइम फ्रेम पर लगा लो लेकिन फिक्स रहना।
सभी लोग फिक्स रहना इस वाले टाइम फ्रेम के ऊपर, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, और काम करो बस। इन्फॉर्मेशन का यूज़ कर ले जाओ। दोनों फॉर्मेशन वो ज़बरदस्त फॉर्मेशन है, बस आपके प्रैक्टिस की दरकार है, मतलब सिर्फ और सिर्फ डिमांड आपके प्रैक्टिस की। सभी लोग बैक टेस्ट, अभी तो चलिए कल संडे है, बैक टेस्ट कर लेना, एक दिन का समय थोड़ा सा बैक टेस्ट कर लेना। मेन काम जो आपका शुरू होगा मंडे से शुरू होगा। जो भी लेवल्स हैं ये सारे के सारे लेवल्स मार्क करके इनकी प्रैक्टिस करके आप हमें शेयर करोगे। इसके स्क्रीनशॉट मेरे पास प्रॉपर आने चाहिए, सभी लोगों के स्क्रीनशॉट्स मेरे पास प्रॉपर आने चाहिए। हम जितनी अपना समय दे रहे हैं, आप लोग भी अपना समय दे रहे हो, उसका कुछ आउटकम निकलेगा तो नेक्स्ट क्लास के लिए फिर एनर्जी बनती है कि जो चीज़ें हम आपको बता रहे हैं इंटरेस्टिंग वे में आप लोग उसको सुन रहे हो, उसको उसका उसकी प्रैक्टिस कर रहे हो। यूज़ होगा नहीं होगा ये बात की बात है, उसकी प्रैक्टिस कर रहे हो। तो हमें स्क्रीनशॉट्स चाहिए चाहिए चाहिए। Whatsapp पर ही शेयर कर देना, ठीक है। इतना सा काम करेंगे। अभी थर्ड वाली फॉर्मेशन जो है उसकी खुद आप देख लेना, उसको जो फॉर्मेशन बताई उसकी प्रैक्टिस कर लेना। और क्वेश्चन आंसर सेशन जो भी रहेगा तो उसको कल ही हम इन्फॉर्म कर देंगे आप लोगों को। तो कल के कल का जो सेशन है उसमें वन टू वन हम लोग क्वेश्चन आंसर कर लेंगे। आज तबीयत सही नहीं लग रही है।